ब्रेकिंग न्यूज़ में आपको खुशामदीद। भाई आपको बताता चलूँ कि फाइनली दो दिन की कश्मकश के बाद इंडिया ने अपना फाइनल सत्रह सॉरी सोलह रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया afghanistan सीरीज़ के लिए। इसमें कौन कौन से खिलाड़ी शामिल हुए ये सबसे पहले आपको खुशखबरी दूंगा मैं कि Rohit Sharma, Virat Kohli is back, Roku is back. बहुत मज़ा आने वाला है इस सीरीज़ में, क्योंकि दो दी गोट्स दो गोट्स जो हैं वो इस सीरीज़ में वापसी बैक करें। तकरीबन एक साल के बाद दोनों की वापसी हुई है। तो ये जो स्क्वाड है ना, बड़े मज़े का स्क्वाड इस बार, इसमें बड़े बड़े नाम भी शामिल नहीं है। किस किस को ड्रॉप करा है वो भी आपको बताऊंगा ज़रा, और कौन कौन किस किस की वापसी हुई है वो भी बताऊंगा। पहले थोड़ा सा afghanistan सीरीज़ के बारे में बात कर लेते हैं, और इसमें विराट कोहली और रोहित शर्मा की जो वापसी हुई है उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। और ये बाकायदा बीसीसीआई ने एक मैसेज दिया है, एक इशारा किया है कि भाई ये दो हथियार हमारे वर्ल्ड कप में आने वाले हैं। तो एज अ पाकिस्तानी मैं थोड़ा सा नर्वस हूँ कि भाई रोहित, ये वही रोहित है जिसकी पावर हिटिंग बहुत ज़्यादा मशहूर है, लेकिन शाहीन ने एक दो बार लड़काया भी है। लेकिन विराट की वापसी बहुत परेशान कुन है हम पाकिस्तानियों के लिए। उसकी वजह यह है कि ये वही विराट कोहली है जिसने एक ओवर में सोलह रन रहते थे नवाज़ के ख़िलाफ़ वर्ल्ड कप में, वो भी बना लिए थे। तो भाई ये दोनों <laughs> जो बड़े नाम वापस वापसी कर रहे हैं, तो इसकी बड़ी वजह यही है कि बीसीसीआई इसको जो है वो वर्ल्ड कप तक लेकर जाने वाला है। स्क्वाड कौन सा अनाउंस हुआ है वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन ये जो स्क्वाड है ना, अभी ये लास्ट सीरीज़ है इंडिया की afghanistan के खिलाफ, इसको हम ये फाइनल स्क्वाड नहीं कह सकते कि भाई वर्ल्ड कप पे भी हमें यही लड़के मिलेंगे, क्योंकि छः बंदे ऐसे हैं जो इस स्क्वाड में नहीं है, लेकिन वो प्रो पॉसिबल है कि वो वर्ल्ड कप खेलेंगे। उसमें सबसे बड़ा नाम जो है वो जसप्रीत बुमराह का है, मोहम्मद सिराज का है या मोहम्मद शमी का है, और केएल राहुल को भी आप देखेंगे वर्ल्ड कप में, क्योंकि राहुल द्रविड़ साहब का वो चहीता है, वो राहुल साहब उसको उसके बगैर जा ही नहीं सकते वर्ल्ड कप के लिए ना। तो केएल राहुल की आप वापसी देखेंगे वर्ल्ड कप वाले स्क्वाड में। वैसे तो आईपीएल में जो है डिसाइड हो जाएगा ना, आईपीएल जो होगा उसमें ये सारी चीज़ें डिसाइड होंगी कि भाई कौन वापसी कर रहा है कौन नहीं कर रहा, और केएल राहुल उसमें मारेगा सही से। तो भाई केएल राहुल का मैंने आपको बताया, बुमराह का, सिराज का, शमी का, चार ये रविंद्र जडेजा की भी वापसी होगी। मज़े की बात मैंने आपको बताया ना, इस afghanistan स्क्वाड से बड़े बड़े नाम ड्रॉप भी हुए हैं या रेस्ट भी जिनको दिया गया है उस पर चलो चलो अभी मैं बता देता हूँ। ये पहले स्क्वाड जो है वो नाम देख लेते हैं, फिर देखेंगे ड्रॉप कौन हुआ है, और फिर देखेंगे कि कौन सी प्लेइंग इलेवन के साथ जो है वो इंडिया जाना पसंद करेगा। तो ज़रा कैप्टन देख लेते हैं कि किसको बनाया गया इस स्क्वाड में।
रोहित शर्मा कैप्टन, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, विराट कोहली, एक साल बाद वापसी है शहजादे की, तिलक वर्मा, रिंकू सिंह, रिंकू सिंह, रिंकू सिंह। इंडियंस जानते होंगे मैंने तीन बार नाम क्यों लिया इस बंदे का। बड़ी एफर्ट है, बड़ी मेहनत है, बड़ा पैशन है इस बंदे में, यकीन करें। मजीद नाम भी बता देता हूँ, जितेश शर्मा विकेट कीपर आपका, संजू सैमसन, जी हाँ संजू सैमसन की वापसी हुई है। आप लोग समझ रहे होंगे कि ईशान किशन यहाँ पर आपको नजर आता, केएल राहुल नजर आता, लेकिन दोनों को ड्रॉप किया है। मैं ये ड्रॉप लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि इस पर जो है वो बीसीसीआई ने कोई ये नहीं कहा कि हम उसको रेस्ट दे रहे हैं या कुछ, जिस तरह बुमराह के हवाले से कहा है। मज़ीद आगे करेंगे, शिवम दुबे आपको इस स्क्वाड में नज़र आ रहे हैं, यकीन करें। ये शिवम दुबे कौन है ये भी आपको बताता हूँ, थोड़ा सब्र करें। आगे है वाशिंगटन सुंदर नाम के खिलाड़ी, एक ये भी मौजूद है यहाँ पर। अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई की वापसी हुई है, कुलदीप यादव इस स्क्वाड में नज़र आ रहे हैं आपको, अर्शदीप सिंह तेज गेंदबाज, अविश खान और मुकेश कुमार, तीन फास्ट बॉलर के साथ जो है अब शिवम दुबे जो है वो बॉलिंग करते हैं, क्योंकि हार्दिक पांड्या की कमी इस सीरीज़ में भी बाकायदा महसूस होगी। तो स्क्वाड आपने देख लिया। अब ज़रा प्लेइंग इलेवन की तरफ जाए ना, क्योंकि भाई अफगानिस्तान की सीरीज़ ये कोई अहम सीरीज़ नहीं थी उस हवाले से, मतलब कि आप अपने विराट को भी इसमें वापसी दे रहे हैं, शर्मा की भी वापसी आ रही है। आप आपने अफ्रीका के खिलाफ तो अपनी बी टीम भेज ही दी, अफगानिस्तान के खिलाफ भी उसने बी टीम भेज सकते थे, लेकिन नहीं, बीसीसीआई यहाँ पर इशारा कर रहा है कि हम विराट के साथ, शर्मा के साथ जाएंगे वर्ल्ड कप में। और अगर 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 हार्दिक की वापसी होती है तो कप्तान कौन होगा, ये बहुत बड़ा सवाल होगा जो तलवार की तरह लटकता रहेगा फ़िलहाल, और आईपीएल में इसका जो है वो पता चलेगा। अगर पांड्या की वापसी हुई तो शर्मा का क्या बनेगा भाई, ये देख लेते हैं कि क्या होता है। मुंबई इंडियंस से तो आपने दो लाख फॉलोअर्स गिरा दिए थे पांड्या के कप्तान बनने के बाद, तो अब ये अब बहुत कश्मकश इसमें पैदा हो गई है कि आप किसके साथ जाना पसंद करेंगे। तो भाई ये स्क्वाड आपने देख लिया, इसमें फास्ट बॉलिंग के लिहाज से देखा जाए तो अर्शदीप और मुकेश कुमार जो है वो लीड करेंगे इसमें अफगानिस्तान सीरीज़ के लिए।